नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince Education Point पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी यूपी पुलिस हेड ऑपरेटर की जो आपकी वैकेंसी निकाली गई है, उसमें आपकी क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, उसके लिए कौन कौन कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, क्या एज लिमिट होगी, मैं आपको सब कुछ डिटेल में समझाने वाला हूँ। न्यू वैकेंसी आ चुकी है, अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसकी कंप्लीट डिटेल वीडियो जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक दिखेगा और चैनल पर इसी तरह का वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपकी यूपी पुलिस हेड ऑपरेटर की वैकेंसी के बारे में। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, इसकी वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अगर हम इसको हिंदी में कहें तो यूपी पुलिस रेडियो सर्वंग एवं में प्रधान परिचालक की वैकेंसी रहने वाली है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन की बात करूँ तो सिक्स ऑफ जनवरी 2022 को आ चुका था। अब देखिए, मैं इसकी वैकेंसी के बारे में टोटल बात करूँ तो इसकी वैकेंसी जो रहने वाली है वो आपकी नौ सौ छत्तीस रहेंगी, मेल और फीमेल दोनों को मिला के। अगर हम बात करते हैं देखिएगा you are category and general category के लिए जो वैकेंसी रहने वाली है वो आपकी सात सौ सॉरी तीन सौ उनासी वैकेंसी रहने वाली है। ई डब्ल्यू एस के लिए बानवे वैकेंसी है, ओ बी सी के लिए दो सौ बावन वैकेंसी है, एस सी के लिए एक सौ पचानवे, एस टी के लिए अठारह वैकेंसी। ठीक है भाई, इस टाइप से आपकी वैकेंसी दी गई है। और बाकी कुछ और कैंडिडेट हैं जो रिजर्व, उनके लिए अलग कैंडिडेट होते हैं, उनके लिए यहाँ पे देखिए कितनी वैकेंसी है, आप लोग देख देख लीजिएगा। महिलाओं के लिए बात करें तो एक सौ छियासी वैकेंसी रहेंगी। भूतपूर्व जो सैनिक होते हैं उनके लिए छियालीस वैकेंसी हैं और आपकी देखिए स्वतंत्रता सेनानी आश्रित में जो होते हैं उनके लिए अठारह वैकेंसी यहाँ पे रिजर्व रहती हैं। ठीक है भाई, आगे हम बात करते हैं, देखिएगा इसकी वैकेंसी के बारे में और डिटेल में जानते हैं। आवेदन करने की तारीख की बात करें तो देखिए आप इसके लिए आवेदन जो कर पाएंगे बीस जनवरी से आप इसका आवेदन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। जो यहाँ दोस्तों आप बीस जनवरी से इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और लास्ट डेट की मैं बात करूँ तो देखिएगा कितनी रहने वाली है, अट्ठाईस फरवरी सन दो हज़ार बाईस आप इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। आप इसी दिन तक आप आवेदन कर पाएंगे, इसी दिन आपके पेमेंट की लास्ट डेट होगी। ठीक है भाई, और सबमिट भी यहीं तक कर पाएंगे। आगे हम जानते हैं इसके एप्लीकेशन फीस के बारे में। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C, S T, O B C, general, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपको चार सौ रुपये ही पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है भाई, आगे हम जानते हैं देखिएगा आपके कौन, कोई भी ऑल ओवर इंडिया से कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। ऑल इंडिया वैकेंसी है, इस चीज़ को मैं आपको पहले बता देता हूँ। ठीक है भाई, लेकिन क्या होता है कि एस जैसे कि जो रिजर्वेशन कैटेगरी होती है उनको उन अदर स्टेट से अप्लाई करेंगे तो वो रिजर्वेशन कैटेगरी में काउंट नहीं होते, वो जनरल में काउंट होते हैं। ठीक है, जो कैंडिडेट अदर स्टेट से यूपी में अप्लाई करेंगे, समझ गए होंगे मेरे हिसाब से मैं बताने वाला था आपको। ठीक है भाई, आगे हम बात करते हैं देखिए आपकी शैक्षिक योग्यता के बारे में। तो आपको क्या मांगा गया मैं आपको एलिजिबिलिटी बता देता हूँ। अगर आपने देखिएगा यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ में कोई थ्री ईयर डिप्लोमा कर रखा है या टेलीकम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर साइंस या फिर आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर आपका इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी या मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपने कोई भी तीन साल का डिप्लोमा है। जी हाँ दोस्तों, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग जो होता है वो आपका कितना थ्री इयर्स का आपने कोई भी डिप्लोमा कर रखा है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं।
आगे हम दोस्तों बात करते हैं, देखिएगा इसके बारे में, देखिएगा ये आपकी वैकेंसी मैं आपको बता चुका हूँ। जो भी आपकी डिटेल्स है, जो भी आपकी शैक्षणिक योग्यता है, वो आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए इस डेट को। जी हाँ दोस्तों, अगर मैं बात करूँ ट्वेंटी एट फरवरी 2022 को आपकी जो लास्ट डेट तक आपकी जो भी यानी कि पढ़ रहे हैं आप, वो आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। मीन्स डिप्लोमा आपका पास हो जाना चाहिए। साथ ही देखिए यहाँ पे कुछ बताया गया है कि अधिमानी अर्हता के मेरे कहने का मतलब है कि प्रेफरेंस जो दी जाएगी वो आपको, अगर आप में से मान लो किसी भी कैंडिडेट के एग्जाम्पल के लिए किसी के फिफ्टी मार्क्स हैं और नॉर्मल कैंडिडेट के भी फिफ्टी मार्क्स हैं, तो यानी कि ये पहले प्रेफरेंस किसको दी जाएगी, तो मैं आपको बताना चाहूँगा पहले जो प्रेफरेंस दी जाएगी वो आपका डोएप या नीट से आपने कोई भी ओ लेवल का सर्टिफिकेट प्राप्त कर रखा है, या फिर आप प्रादेशिक सेना में आपने दो दो साल आपने कुछ भी वर्क किया है, या फिर आप एनसीसी के कैडेट हैं और आपके पास बी सर्टिफिकेट आपने प्राप्त किया है, तो उनके लिए यानी कि पहले प्रेफरेंस दी जाएगी बाकी अदर देन कैंडिडेट के। ठीक है भाई, क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से। एज लिमिट की अगर मैं बात करूँ तो देखिए एज लिमिट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अठा बीस साल से लेके जो आपकी एज होनी चाहिए, बीस साल से लेके अट्ठाईस साल तक के लिए एज यहाँ पे मांगी गई है। हम बात करें आपकी डीओबी को लेके, आपको डीओबी किस डेट को होनी चाहिए, एक सात दो हज़ार बाईस को आपकी डेट मिनिमम आपकी डीओबी जो होनी चाहिए वो आपकी बीस साल होनी चाहिए एज जो है, और मैक्सिमम आपकी कितनी होनी चाहिए, अट्ठाईस साल। ठीक है भाई, आगे हम बात करते हैं, देखिएगा आपकी आ, ये आपकी किस डेट से लेके होनी चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक सात उन्नीस सौ चौरानवे से लेके एक सात दो हज़ार दो तक के कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। आगे हम बात करते हैं, देखिएगा इससे पहले के कैंडिडेट आवेदन नहीं कर पाएंगे, पहले बता रहा हूँ, इसके नाम बाद के इस डेट के बीच में आपकी डीओबी आती है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है भाई, आगे हम जानते हैं और क्या क्या दे रखा है, देखिएगा। ठीक है, थोड़ा सा वेट करिएगा। हाँ, आपकी यहाँ पे क्या क्या दे रखा है, आपका ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है, जो कि आपके 400 नंबर का अंकों की परीक्षा होने वाली है, जो कि आपकी मैं बोलना चाहूँगा, जो कि आपका जनरल हिंदी से 100 मार्क्स का पेपर रहेगा, विज्ञान सामान्य विज्ञान से 100 नंबर का पेपर रहेगा, आपका संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता से 100 नंबर का रहेगा, और मानसिक अभिरुचि एवं परीक्षा की बुद्धि बुद्धि लब्धि परीक्षा से आपके हंड्रेड क्वेश्चंस आने वाले, हंड्रेड मार्क्स के रहने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, बात करें आपके ऑनलाइन परीक्षा में ढाई घंटे का आपको टाइमिंग मिलेगा, मीन्स डेढ़ सौ मिनट का आपको टाइमिंग मिलने वाला है। परीक्षा आपकी देखिए ऑनलाइन होने वाली है, आपको ये आप समझ गए होंगे मेरे हिसाब से। ठीक है भाई, आगे हम बात करते हैं, देखिएगा और क्या क्या दे रखा है, मैं आपको मेन मेन बातें आपको यहाँ पे बता देता हूँ। और यहाँ पे देखिएगा आपका नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम भी रहने वाला है, आपको मैं पहले बता देता हूँ यहाँ पे। ठीक है भाई, आपकी हाइट में मैं बात करूँ तो देखिए आपकी मेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट होनी चाहिए वो जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट के लिए जो हाइट होनी चाहिए वो आपकी एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, और जो कैंडिडेट एसटी से बिलोंग करते हैं उनकी जो हाइट होनी चाहिए वो एक सौ साठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, जो एसटी से बिलोंग करते हैं। ठीक है भाई, सेम अगर हम फीमेल की भी बात करें तो देखिए सेम फीमेल के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। फीमेल की हाइट की बात करें तो आपकी जनरल ओबीसी एससी से आपकी हाइट होनी चाहिए वन फिफ्टी टू सेंटीमीटर। ठीक है भाई, और जो कैंडिडेट केवल एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे छूट दी जाती है और कम। ठीक है भाई, मीन्स एक सौ अड़तालीस के आसपास या एक सौ पचास के समथिंग देख लीजिएगा, यहाँ पे दी दे रखी है, हाँ दे रखी है, आप लोग देख लीजिएगा। एक सौ सैंतालीस मांगे गए यहाँ पे एसटी कैटेगरी फीमेल के लिए। ठीक है भाई, हम बात करते हैं आपके चेस्ट मेजरमेंट के बारे में मेल के, तो चेस्ट की बात करें तो उनासी सेंटीमीटर आपका मिनिमम चेस्ट होना चाहिए। जनरल ओबीसी के लिए, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट मान लो फुलाने के बाद आपका चौरासी हो जाना चाहिए, और जो कैंडिडेट केवल एसटी से बिलोंग करते हैं तो मिनिमम आपको उनका चेस्ट सतहत्तर होना चाहिए और फुलाने के बाद बयासी हो जाना चाहिए, ठीक है भाई। पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए, आपके समझ गए होंगे, ठीक है भाई। वजन के बारे में बात करें तो महिलाओं के लिए वेट आपका मिनिमम फोर्टी के होना चाहिए, ठीक है। इससे ज़्यादा है तो चल जाएगा, लेकिन ओवर वेट भी नहीं होना चाहिए, ठीक है भाई। आगे हम बात करते हैं, देखिए चयन प्रक्रिया के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि आपका ये सब होगा, पहले आपका रिटर्न वगैरह ये सब चीज़ें तो होती हैं, ठीक है भाई। यहाँ पे क्या क्या दे रखा है आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं आरक्षण सूची, ये सब तो बात की बात है भाई, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपके जो भी कैंडिडेट रिजर्वेशन कैटेगरी होती है उनको देखिए थोड़ा सा छूट दी जाती है, जो कि आप लोग देख सकते हैं क्या क्या छूट दे रखी है, आप इनको एक बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है भाई। और तो मेन मेन बातें मैं आपको बता चुका हूँ सब कुछ, मेरे हिसाब से कोई डाउट नहीं रहा होगा। ऑल ओवर इंडिया से कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। अगर मैं इसके सिलेबस की बात करूँ तो मैं आपको सिलेबस भी बता देता हूँ, देखिएगा। सिलेबस यहाँ पे आप लोग को जनरल जनरल हिंदी से आपके हंड्रेड मार्क्स के पेपर आने वाला है, जो कि आप लोग सिलेबस भी एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले ले सकते हैं। सेम अगर हम साइंस या सोशल साइंस की बात करें तो देखिए आपका ये सिलेबस रहने वाला है, एक बार स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। या फिर कोई भी कैंडिडेट देखिए यानी कि जनरल साइंस का भी यहाँ पे ये सिलेबस दे रखा है, जनरल नॉलेज का, जीके का, ठीक है भाई। आगे हम बात करते हैं, देखिए आपके यानी कि आपका मेंटल एबिलिटी का जो रहने वाला है, न्यूमेरिकल एबिलिटी का जो आपका ये सिलेबस रहेगा, ठीक है। अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं टॉपिक वाइज तो मैं आपको डिटेल में भी बता दूंगा, ठीक है भाई। फिलहाल बस इतना ही है इस नोटिफिकेशन में। आप इस नोटिफिकेशन को एक बार रीड जरूर करिएगा, जिसका आपका कोई भी डाउट नहीं रहे, लेकिन मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। आई होप आपकी समझ में आ गया होगा। अगर आपकी समझ में आ गया है तो बस आपसे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में, और कमेंट करके जो बताऊँ आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। और दोस्तों अगर आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो देखिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है PRINCE EDUCATION POINT। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दूंगा, जाके एक बार चेक करिएगा। जहाँ पे तीन हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। यहाँ पे देखिए आपको यूपी पुलिस हेड ऑपरेटर का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। डाउनलोड करेंगे, इसको ओपन करेंगे, आप सभी के सामने नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। एक बार इसको रीड जरूर करिएगा, ठीक है दोस्तों। बाकी मैंने आपको कंप्लीट डिटेल में आपको समझा दिया है। चलिए दोस्तों बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।